बाल्डूर गेट 3 ने मचाया धमाल बाफटा गेम अवार्ड में, अगस्ट में आ रहा है स्टार वार आउटलॉज, निव गॉड अफ वार गेम, आईरन मैन पे आया अपडेट, फॉल आउट फॉर पीस फाइब में, ये है इस वीक की मेजर हाइलाइट, चलिए अप डिटे एलेंड वेक 2, सूपर मार्यू ब्राउज, और कुछ स्मॉलर गेम को भी मिले, जैसे कि डाइवर, व्यूफाइंडर, अभी आप स्कीन पर देख सकते हैं, और बेस्ट गेम कावार्ड मिला फिट से बाल्डूर गेट 3 को, और बेस्ट डेवो गेम हुआ वेनबा, ये कौन स हो गया कि ये 30 अगस्ट को आ रहा है, और ये रिवियल हुआ, यूविस ओफ जापान से एक्सिदेंटली लीक हो गया है, तो मैं आपको बता दू, आपको 30 अगस्ट को ये गेम मिल जाएगा, और ये गेम आपको मिलेगा, PS5, Xbox Series, और PC पे, और इसका ट्रेलर बहुत ही अच 69 डॉला रखा गया, और नेक्स्ट उसका एडिसान है, गोल्ड एडिसान, और जो लास्ट है, वो डिजिटल अल्टिमेट एडिसान है, तो मैं आपको बता दू, अगर आप गेम को पर्चेश करते हो, तो आपको 3 डेल्स का अर्ली एक्सेस मिलेगा, साथ में आपको सीजन मिलेंगे, जिसमें के 2 DLC इंक्लूड होगा, और भी बहुत सारे चीज़ आपको मिलेंगे, तो मैं आपको बता दू, एक ऐसा भी न्यूज आ रहा है, कि जो स्टार वार आउटलॉव का जो गेम है, जो भी डिस्क में पर्चेश करेगा, उन्हें इंटरनेट चाहिए तो मैं आपको बता दू, जो उसका वीलें है, उसका एक कंसिप्ट आर्ट लीक हुआ है, और आप इस कंसिप्ट आर्ट में देख सकते हैं, कि कितना तगरा होने वाला है, और इसको तो देखके तो भाई, प्लेयर लोग को बहुत ही अच्छा वाइब आ रहा है, कि हमारा व गेम पे काम बहुत ही जोरो सोरो से चल रहा है, और बात जोरो सोरो की नहीं, और इसका हैरिंग ही बहुत ही स्पीड में है, तो मैं आपको बता दू, लास्ट एयर वो लोग सीनियर कंबाट डिजाइनर को भून रहे थे, जिनको बहुत ही अच्छा से सिस्टम डिजाइनिं और एनिमी के बारे में पता हो, और गॉर्ड अफ वार और गॉर्ड अफ वार रैगनारोक को लोग ने प्रिफर किया, तो उस समय के बाद से बहुत सारे रियूमार आ रहा है थी कि गॉर्ड अफ वार का ठाइडोजी पर भी काम चल रहा है, लेकिन अभी नाया जॉब लिस इसका नाम वो लोग ने अभी रिवील नहीं किया, लेकिन ये तो हर को समझ रहा है कि वो लोग नाया गॉर्ड अफ वार गेम पे ही काम कर रहे है, क्योंकि वो लोग का गेम अल्रेडी ये बेस्ट गेम है और उसको लोग लूज नहीं करना चाहते हैं, तो नेक्स अनिमल वेल जो कि आपको मे 9 मिलेगा, इसके अलाव पीस प्लस गेम के नाम है डेव दडाइबर, अनिमल वेल, और बैलर, लीगो मार्वल अवेंजर और अभी आप सारे गेम स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसके अलाव पीस प्लस प्रीमियम पे तीन गेम मिलेंगे, जिनका नाम है एलेउन इन दडार्क, स्टार वर्कर, रेबल एसॉल्ट टू और मेडी इवर, नेक्स्ट निव्ज है, डिस्टिनी के फैन लोगों के लिए बहुत ही बड़ा गुड निव्ज है, तो मैं आपको बता दू, ऐसे रिमोर काफी टाइम से आ रहे थी, कि डिस्टिनी थ पता चल रहा है कि वो लोग साय देस्टिनी थी पे काम स्टार्ट कर चुके हैं, तो मैं आपको बता दू, लास्ट मन्त एक रेडिट पे बंदा थे, जिन्होंने रिभील किया था कि डिस्टिनी थी पे काम चल रहा है, लेकिन कोई लोगों ने उस पर बिलीव नहीं किया, क नेक्स अपडेट है, फॉल आउट फोर से लेके, तो मैं आपको बता दू, ये गेम फाइनली पीएस फाइव वर्जन पे आ रहा है, तो मैं आपको बता दू, ये अलेडी 2015 में आ गया था, और उस टाइम से काफी वेट कर रहा थे कि पीएस फाइव पे ये खब अपग्रे है, और इसके अलावा, परफॉर्मेस मोड, क्वालिटी मोड, सेटिंग मिलेंगे, और बहुत सारे बग को लोगों ने फिक्स किया है, और साथ में स्टेबिलिटी को इंप्रूफ किया गया है, तो मैं आपको बता दू, अभी जस्ट फॉल आउट वन का एक नया वेब सीरी जमेजन प्राइम पे आ चुका है, तो मैं आपको बता दू, मुझे तो बहुत ही मज़ा राद देखके, तो नेक्स अपडेट है, ये की तरफ से, और इस गेम का नाम है, आइरन मैन, तो मैं आपको बता दू, काफी टाइम से रिमर्स आ रहे हैं, कि ये मोडिव स्टूडि किया है, ट्यूजडे को, और उन्होंने बोलाए कि वो लोगोंने बहुत सारे टीम मेंबर को एड किया है, ताकि इस गेम को बहुत ही तीजी से बराया जा सके, और इसकी अलावा, ये वाले सायद एक बैटल फिल्ड गेम पे भी काम कर रहे हैं, तो हम भूफ करते हैं, अप खबरी फटाफट, ये पले सस्क्रिप्टन का प्राइस बर गया है, फाइनल फैटेसी सेवें रिबर्ट का एक नए अपडेट आया है, जिसका नाम है 1.30, जिसमें प्लेटिन ट्रॉफिक को फिक्स किया गया है, और बहुत सारे बाग को फिक्स किया गया है, तो आज के लि मेल टेन नेक्स वीक, बाइ!